नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। Bath fittings, lifestyle kitchen products में काम करने वाली एक number one company, market leader company है दोस्तों ACRYSIL LTD. कंपनी के रिलेटेड एक न्यूज आज के दिन निकल के सामने आ रहा है। कुछ एक्विजिशन कंपनी करते हुए नजर आ रहा है। क्या है न्यूज, हम इसको डिटेल में देखेंगे। इसके अलावा दोस्तों कंपनी के बिजनेस और प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को भी डिटेल में चेक करेंगे। आखिर ये कंपनी इतना खास क्यों है दोस्तों, क्यों ये कंपनी एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर कंपनी आने वाले समय में बन सकता है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। तो आप बिल्कुल बने रहिए वीडियो के अंत तक। अगर मैं आज की बात करूं, कंपनी देखिए कुछ एक्विजिशन किया है और इसको इसके रिलेटेड कंपनी जो है नोट एक्सचेंज को भी फाइल कर दिया है। देखिए ACRYSIL Ltd announces acquisition of Tickford Orange Limited and its wholly owned subsidiary Silmar Technology Limited based in UK. Detail में अगर देखा जाए, it has announced that its wholly owned subsidiary Acrysil UK Limited has agreed to acquire 100% shares of Tickford Orange Limited UK along with its wholly owned operating subsidiary Silmar Technology Limited STL. मोटा मोटी अगर हम कहेंगे दोस्तों, कंपनी जो है अपने एक होली ओन्ड सब्सिडरी कंपनी के जरिए टिकफोर्ड और STL का 100% एक्वायर यहां पर शेयर जो है ये एक्वायर करते हुए नजर आ रहा है। STL क्या करता है? STL देखिए is a manufacturer and distributors distributors customizer of high quality solid surface products for kitchen and bathroom. देखिए for both domestics and commercial purposes. ये आपको ठीक है, सही है कि कंपनी यहां पर एक एक्विजिशन किया है। इसके, इस एक्विजिशन के बारे में इनका मैनेजमेंट का क्या यहां पर रिएक्शन है, क्या स्टेटमेंट है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। देखिए मिस्टर चिराग पारेख जो कि चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, इनका क्या, क्या कहना है। देखिए this acquisition will now allow us to further strengthen our presence and market share in UK market and gain access to loyal customer base, thus providing potential new sales channels and cross selling opportunities. देखिए इनका कहना यह है कि ये एक्विजिशन होने के बाद कंपनी का जो मार्केट शेयर है कहां पर, यूके में, ये और भी बढ़िया हो जाएगा, बढ़ने वाला है, स्ट्रेंथन होते हुए आपको नजर आएगा। ये तो गया दोस्तों आज के दिन के न्यूज के रिलेटेड जो कंपनी का निकल के आ रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कंपनी आखिर इतना खास क्यों है।
सीधे इसके लिए मैं आपको लेके चलूंगा कंपनी के प्रोडक्ट्स पोर्टफोलियो के ऊपर। यहां पर देखिए कंपनी जो है जनरली इसका सेगमेंट को देखेंगे बाथरूम स्वीट्स, ओके, जिसमें बाथ फिटिंग्स आता है, और किचन सेगमेंट में कंपनी काम करता है जिसमें एप्लियंसेस और सिंक्स प्रोडक्शन करते हुए आपको नजर आएगा। एक एक करके हम इसके प्रोडक्ट को पहले थोड़ा डिटेल में देखेंगे। देखिए पहला नंबर है sink. Only company to make, देख पा रहे हैं आप, क्वार्ट्ज सिंक्स इन एशिया, एकमात्र कंपनी है जो कि क्वार्ट्ज का सिंक एशिया में ये आपको बनाते हुए नजर आएगा। इस सेगमेंट में देखिए कंपनी का 1500 आउटलेट्स हैं, okay, developed more than 120 plus models ये डेवलप कर चुका है। इसका कैपेसिटी वगैरह ठीक है, कोई बात नहीं। इसका और एक पॉइंट के मैं, अ, पॉइंट के ऊपर मैं हाईलाइट करूंगा। देखिए high market potential for quartz sink, market potential बहुत जबरदस्त है दोस्तों आने वाले समय में इस सेगमेंट में। कौन सा सेगमेंट में? क्वार्ट्ज सिंक सेगमेंट में भरपूर पोटेंशियल नजर आता है। क्यों नजर आता है? देखिए globally there are only flow four players, okay, सिर्फ चार ग्लोबली प्लेयर्स हैं, चार, मात्र चार प्लेयर्स हैं। Producing quartz sink. 90 to 95% of industry makes use of stainless steel and only 5 to 10% of make use of quartz sink. देखिए क्वार्ट्ज सिंक का इना इतना पेनिट्रेशन अब नहीं हुआ है। 90 से 95% जो है सिंक जो स्टील का यूज करते हुए नजर आएंगे, सिर्फ 5 से 10% लोग जो ही जो है अब ये क्वार्ट्ज सिंक यहाँ पर यूज करते हुए आपको दिखेंगे दोस्तों। इसमें आप अंदाजा लगा सकते हैं इसमें और कितना पेनिट्रेशन बाकी है। Capacity of quartz sink per annum अगर कंपनी का देखा जाए 2021 में यहां पर देख पा रहे हैं आप 6 लाख था, ओके, 2022 में ये बढ़ के 8,40,000 होने वाला है कंपनी का। 2023 में 8,40,000 प्लस 3,60,000 मिलके 12 लाख पर एनम ये कंपनी जो है प्रोडक्शन करने जा रहा है। और इसके लिए ऑलरेडी कैपेक्स हो चुका है 1,40,000 units of capex expansion completed in October 2021, जिसके लिए ऑलरेडी इसका जो है दोस्तों एक्सपांशन का प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है। क्वार्ट्ज सिंक जो है हाई मार्जिन प्रोडक्ट है। एसेट टर्नओवर देखिए अप्रोक्सीमेटली 3 टाइम्स है और longevity of asset modules approximately 15 years इनको दिखता है दोस्तों। काफी जबरदस्त प्रोडक्ट है अगर हम सिंक के लिहाज से देखेंगे तो, और इसका ह्यूज पोटेंशियल भी आने वाले समय में दिखता है कंपनी को, ठीक है।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कंपनी का और जो है और सेगमेंट के ऊपर जो है किचन अप्लायंसेस, ये देखिए मल्टीफोल्ड ग्रोथ अपॉर्चुनिटी इस सेगमेंट में भी आपको दिखेगा। कंट्री करेंटली सिर्फ पाँच परसेंट रेवेन्यू का टोटल का पाँच परसेंट ही इस सेगमेंट से आता है। कंपनी का प्रोडक्ट देख पा रहे हैं, चिमनी, डिश, डिश वॉशर, कॉकटॉप्स, देखिए इस तमाम चीजें आपको बनाते हुए नजर आएगा। ओके, कोई बात नहीं। बाथ सेगमेंट में देखिए ये इसका कंपनी का ये सब प्रोडक्ट्स हैं और इसमें भी बहुत बेहतरीन, ये देखिए one stop solution for all bath products ये यहाँ पर मिलता है आपको, कंपनी जो ये प्रोवाइड करते हुए नजर आता है और इसमें भी भरपूर पोटेंशियल ये आपको दिखेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कंपनी का दोस्तों, यहाँ पर dealers, domestic presence strengthening of our brand, देखिए डीलर डीलर नेटवर्क लगातार 2013-14 से अगर बात करेंगे 2020-21 तक ये बढ़ता जा रहा है और यहाँ पर देखिए 1500 डीलर्स नेटवर्क अभी इनके पास मौजूद है। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी ये आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिलेगा, अब इतने घट घटना नहीं है ये, मगर बढ़ते बढ़ते जा रहा है। देखा जाए तो कंपनी अगर हम बात करेंगे दोस्तों बहुत ही शानदार कंपनी है। आज के दिन अगर हम बात करेंगे, ये देखिए कंपनी में जबरदस्त तेजी बनी हुई थी, पाँच प्रतिशत की तेजी आज कंपनी दिखाया और अपने 52 वीक हाई के आसपास ही ये चला गया है और यहाँ पर ट्रेड करते हुए 927 रुपीस में आपको नजर आएगा। कंपनी छोटा कंपनी है दोस्तों, ज्यादा बड़ा कंपनी नहीं है। 2319 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है। थोड़ा वोलेटिलिटी, थोड़ा रिस्क रहेगा, बट आप देख पा रहे हैं बिजनेस कैसा तगड़ा बिजनेस करता है। एशिया का नंबर वन कंपनी है, एकमात्र कंपनी। आप बिल्कुल इस कंपनी को अपने रेडार पर रख सकते हैं। कंपनी का रिटर्न प्रोफाइल को अगर देखा जाए, देखिए एक साल का 168% निकल के आता है, एक महीने का देखिए 28 से 29% का कंपनी रिटर्न बना के दे चुका है। मंथली एवरेज प्राइस को, एवरेज डिलीवरी को अगर देखा जाए 36% निकल के आता है। नेक्स्ट मैं दिखाता हूं कंपनी का नंबर कैसा चल रहा है, जबरदस्त है। एनुअल परफॉर्मेंस को अगर देखेंगे, ये देखिए ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिलेगा। 2021 में 309 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू दर्ज हुआ था। नेट प्रॉफिट में क्या हो रहा है इसको भी हम देखते थे, ये देखिए बढ़ता हुआ आपको दिखेगा। 2021 में 39 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है। देखिए as a long term investor her time दोस्तों आपको मैं बोलता हूं कि आप बिल्कुल कंपनी का जो है एनुअल परफॉर्मेंस को ही चेक करिए। ऐसा होता है कि कंपनी एक आध क्वार्टर अगर खराब होता है तो कंपनी कभी खराब नहीं होता है। इसमें मैं क्वार्टरली परफॉर्मेंस को भी दिखा देता हूँ। क्यू एन क्यू बेसिस पे बेहतरीन जंप दिखाया, 119 करोड़, एक सौ ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एट करोड़ का आया था कंपनी का। नेट प्रॉफिट देखिए ये भी 17 करोड़, 17 करोड़ का यहाँ पर कंपनी का दर्ज होते हुए दिखेगा।
Share holding 44.04% promoter रखते हैं, कोई भी शेयर इनका प्लेज नहीं है। एफआईआई के पास देखिए 0.38% की होल्डिंग है। डीआईआई भी 6.21% की होल्डिंग यहाँ पर रखते हैं। ये डेटा दिसंबर तक का है, दिसंबर क्वार्टर तक का है। बाकी पब्लिक के पास 49.37% की होल्डिंग यहाँ पर दिखता है। कंपनी बहुत ही शानदार है। बैलेंस शीट को भी हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, क्योंकि सब पैरामीटर देख रहे हैं तो बैलेंस शीट को क्यों छोड़ेंगे। Total reserve and surplus 146 crore का है, 16 करोड़ का कर्जा लॉन्ग टर्म का है और शॉर्ट टर्म का 70 करोड़ का, देखिए लगभग 87-89 करोड़ का कर्जा है। ज़्यादा कुछ कर्जा कंपनी नहीं रखा है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट 14 करोड़ का पास अपने है। टोटल एसेट 321 करोड़ का अब पहुंच चुका है। कंपनी देखिए बेहतरीन कंपनी है दोस्तों, स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल है, भरपूर पोटेंशियल है। बिल्कुल इस कंपनी को अपने नज़र पे रख के चल सकते हैं। बाकी कंप्लीट डिसीजन तो दोस्तों कंपनी को लेके आपके खुद का ही रहने वाला है। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे। जय हिंद।